15 दिसंबर से हरियाणा की शीतकालीन सत्र की भी शुरुआत होने जा रही है। सत्र की तैयारियों को लेकर के हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने हरियाणा न्यूज से खास बातचीत की है, आपको सुनवाते हैं।
हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र 15 दिसंबर से शुरू हो रहा है और विधानसभा में क्या कुछ तैयारियां चल रही हैं, इस पर बातचीत करने के लिए हरियाणा विधानसभा के speaker gianchand gupta हैं। सर, क्या कुछ तैयारियां इस बार 15 दिसंबर से शीतकालीन सत्र शुरू हो रहा है?
देखिए, जहां तक तैयारियों की बात है, हमारा जो विधानसभा सेक्रेटेरिएट है वो पूरी तरह से तैयार है इस शीतकालीन सत्र के लिए। जो भी ज़रूरी कार्य हैं वो हमने पूरे कर लिए हैं। जहां तक सिक्योरिटी की बात है, उसकी बैठक होती है जो सुरक्षा की दृष्टि से, वो हम कुछ ही दिनों के अंदर करने वाले हैं। बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की मीटिंग मोस्ट प्रोबेबली 14 दिसंबर को होने जा रही है और उसके अंदर ये तय होगा कि ये जो प्रस्तावित 3 दिन का समय है या 3 दिन का रहेगा या इसके अंदर कुछ कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, ये बीएसए के अंदर हम तय करेंगे। जहाँ तक विधायकों के प्रश्नों का सवाल है, अभी तक जो स्टार क्वेश्चंस हैं वो लगभग 46 लोगों ने 213 प्रश्न जो हैं वो अभी तक भेजे हैं और अनस्टार्ड क्वेश्चन जो हैं वो 23 लोगों ने 144 अनस्टार्ड क्वेश्चन भेजे। तो टोटल अभी तक 363 प्रश्न जो हैं वो अभी तक हमारे पास आ चुके हैं और 23 कॉल अटेंशन मोशन अभी तक प्राप्त हुए हैं और एक नॉन ऑफिशियल रेजोल्यूशन जो है वो अभी तक इस विधानसभा की सत्र की अवधि के बीच में जो डिस्कशन होने वाले, ये कार्य अभी तक विधायी कार्य हमारे पास प्रस्तावित है। लेकिन क्योंकि अभी समय है और भी कॉल अटेंशन आ सकते हैं और भी रेजोल्यूशंस आ सकते हैं, लेकिन फाइनल जो मैं समझता हूं कि वो 14 तारीख को क्लियर होगा।
लेकिन सर, विपक्ष का कहना है कि जैसा आपने जानकारी दी 15, 18 और 19 को 3 दिन का है, फिलहाल बिजनेस एडवाइजरी कमेटी तय करेगी इसको लेकर। लेकिन विपक्ष कह रहा है कि ये 3 दिन का सत्र नहीं जबकि 3 सिटिंग का ये सत्र है और केवल 3 मिनट ही विधायक को बोलने का समय दिया जाता है। तो क्या ऐसे में जो अपने विधानसभा की उसने अगर जानकारी देनी है तो वो 3 मिनट में नहीं दे सकता है, तो इसका समय भी बढ़ाया जाना चाहिए, इस तरह के आरोप।
देखिए, ये आरोप केवल आरोप लगाने के लिए हैं। जो हमारे विपक्ष के साथी हैं वो अपना वो अपना जो उस समय का कार्यकाल भी देखें जब वो सत्ता में थे। मैंने अपना पूरा सारा रिकॉर्ड निकलवाया है। उस समय के अंदर 3 मिनट तो क्या, 1 मिनट भी बोलने का समय बहुत सारे सदस्यों को नहीं मिलता था। लेकिन मैंने प्रयास किया कि हमारे विधानसभा के अंदर पैंतालीस सदस्य ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइमर हैं, तो इसलिए उन जो फर्स्ट टाइमर विधायक हैं उनको बोलने का समय मिले, बोलने का अवसर मिले, ये मेरा प्रयास हमेशा से रहा है। और ये अब भी मेरा ये प्रयास रहेगा कि अगर सकारात्मक मुद्दों के ऊपर चर्चा विपक्ष चाहता है तो उसके लिए कोई भी समय की कमी आने नहीं दी जाएगी।
जिन प्रश्नों को विधायक कॉलिंग मोशन अटेंशन में लगाता है, उनका ये भी कहना है कि वो लिए ही नहीं जाते हैं, उनको काट दिया जाता है।
ऐसा है कि ये विधानसभा के कुछ नियम और कानून बने हुए हैं और उन्हीं नियमों और कानूनों के तहत ही कोई भी निर्णय किया जाता है। कोई ऐसा नहीं है कि हम अपनी मर्जी से या जो जो नियम बने हुए हैं उन्हीं के अनुसार हम ये कॉल अटेंशन मोशन जो है वो सिलेक्ट करते हैं। बहुत सारे कॉल अटेंशन मोशन हैं ऐसे हैं जो हर सेशन के अंदर, मतलब जब से विधानसभा बनी है, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के है या कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो जिनके ऊपर वो कॉल अटेंशन मोशन आना ही है। कोई विशेष घटना हुई है उसके ऊपर call attention motion. Call attention motion का मतलब ये है कि इमीडिएट जो घटना घटी है उसके ऊपर सदन का ध्यान दिलाया जाए, लोगों का ध्यान दिलाया जाए। हम एक रूटीन की वहां पर चर्चा कॉल अटेंशन के माध्यम से करना चाहें तो मैं समझता हूं वो उचित नहीं।
अब एक और यहाँ पर विपक्ष आरोप लगाता है कि विधानसभा के स्पीकर को सभी सदस्यों का ध्यान रखना चाहिए, केवल ये नहीं कि जिस पार्टी से वो बिलोंग करते हैं उसी का ही ध्यान रखना चाहिए। क्या आप जब स्पीकर की कुर्सी पर बैठते हैं तो क्या आप सभी सदन के सदस्यों का ध्यान रखते हैं या केवल अपने सत्ता पर?
नहीं, ये मुझे नहीं लगता कि विरोधी पक्ष के जो सत, जो विधायक हैं वो ऐसा एलिगेशन लगाएंगे, मुझे नहीं लगता। लेकिन आप कह रहे हैं तो ठीक ही होगा, क्योंकि पहली बार विधानसभा के अंदर जो प्रश्न लगते हैं वो ड्रॉ ऑफ लॉट से लगते हैं। आज तक इससे पहले मेरे विधानसभा अध्यक्ष बनने से पहले कभी भी क्वेश्चंस की सिलेक्शन ड्रॉ ऑफ लॉट से नहीं हुई। उस समय तो जरूर जो अध्यक्ष चाहते थे वो अपनी मर्जी से लगाते थे, लेकिन अब मेरी मर्जी चलती नहीं है, ड्रॉ ऑफ लॉट सबके सामने होता है। दूसरा जो आपने क्या क्वेश्चन किया था?
कि आप उन दूसरे सदस्यों की सुनते नहीं?
नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। हर सदस्य को, अभी आप ही ने कहा कि तीन मिनट का समय बोलने का दिया जाता है, वो चाहे वो सत्ता पक्ष का है चाहे फिर वो विपक्ष का है, सब
तीन मिनट में वो अपने प्रदेश जो भी विधानसभा के मुद्दे हैं उनको नहीं रखा सकता है, उनका कहना है।
नहीं, बहुत बहुत अच्छे ढंग से रखते हैं जो मुद्दे होते हैं। और अगर कहीं पर कोई दो टाइम ऐसे आते हैं जब आता है बजट सेशन, उस बजट सेशन के अंदर पूरा लंबा सेशन होता है और काफी लंबा समय उनको उसके ऊपर बोलने का अवसर हम देते हैं। इसी प्रकार से जब ये जो हमारा दूसरा सत्र आता है उसके अंदर भी हम पूरा समय उनको बोलने का अवसर देते हैं। ये जो शीतकालीन और जो ग्रीष्मकालीन जो सत्र हैं ये थोड़ा टाइम के होते हैं, इसलिए कुछ मेंबर्स बीच में रह भी सकते हैं।
सर, एक पॉलिटिकल सवाल भी है, हालांकि पंचकुला से विधायक भी हैं आप, तो पांच राज्यों में अभी हाल ही में चुनाव हुए हैं, तीन राज्यों में बड़ी जीत बीजेपी की हुई है।
दो दो मिनट थे।
इस जीत को कैसा देखते हैं और ऐसी कौन सी नीतियां प्रभावित रही जिनसे सत्ता पक्ष, जिनसे, जिनसे जो है भाजपा ने प्रचंड बहुमत प्राप्त किया है?
देखिए, ये चीज सबके सामने है कि इन चुनावों को जिस शिद्दत के साथ, जिस मेहनत के साथ, जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जी ने चुनावों की कमान अपने हाथ में संभाली, फ्रंट पर आकर के इन तीनों चुनावों को लड़ा, एक एक दिन के अंदर पांच पांच छह छह सात सात जो रैलीज हैं उनको एड्रेस किया, ये मैं समझता हूं कि तीनों प्रदेश की जनता ने नरेंद्र मोदी जी की नीतियों के ऊपर, नरेंद्र मोदी जी की सोच के ऊपर और नरेंद्र मोदी जी की जो जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, गरीब कल्याणकारी योजनाएं हैं, उन नीतियों के ऊपर मोहर लगाई।
तो लोकसभा और हरियाणा विधानसभा चुनावों में कितना फर्क इस इन चुनावों का?
देखिए, अब तो मैं समझता हूं कि कार्यकर्ता भी उत्साहित है, जनता भी उत्साहित है। जो एज के ऊपर सोच रहे थे इधर जाएं या उधर जाएं, उनका भी मन बन चुका है। और अगले 2024 के अंदर, चाहे वो केंद्र के अंदर नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 400 से ज्यादा सीटें लेकर के तीसरी बार नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे और उसी प्रकार से हरियाणा प्रदेश के अंदर तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई।
तो लास्ट है, हरियाणा कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि यहाँ के मुद्दे अलग हैं, वहां के अलग हैं। तेलंगाना में झांकी उन्होंने दिखाई है, अब हरियाणा की बारी है।
देखिए, जो झांकी उन्होंने देखी है वो ऐसी झांकी देखते रहे, मैं ऐसी शुभकामनाएं देता हूं।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपने सुना हरियाणा विधानसभा के speaker gianchand gupta, जिन्होंने तीन राज्यों में बीजेपी की जीत को लेकर कहा कि इस बार लोकसभा चुनाव में 400 से ज्यादा सीटें जो है बीजेपी की आएंगी और हरियाणा में भी तीसरी बार बीजेपी की सरकार बनेगी।
भाई शॉर्ट करना, मैंने एक बजे पहुंचना जरूरी था कहीं पे। दो, दो सवाल।
कैमरामैन राजेश के साथ गुलशन ग्रोवर, चंडीगढ़।